Hello friends, welcome to our channel electricalhub. आज का टॉपिक हमने controlsystem से एक छोटा सा न्यूमेरिकल प्रॉब्लम लिया है force current analogy से, जिसमें हमें करना क्या है कि किसी भी मैकेनिकल circuit का मैकेनिकल मॉडल बनाना है force current analogy के जरिए, ठीक है, और उसका डिफरेंशियल इक्वेशन लिखना है, ठीक है। जैसा कि क्वेश्चन में लिखा हुआ है, write the differential equation for the mechanical system shown in figure below, ठीक है। Also obtain an analogous electrical circuit based on force current analogy, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं कि force current analogy होता क्या है। तो force current analogy में जो करंट जो होता है अगर एनालॉगस होता है फोर्स अप्लाइड के, तो वो होता है force current analogy, ठीक है। अब सीधे क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। तो force current analogy में हमें करना क्या होता है, ये सिमिलर है नोडल एनालिसिस के, ठीक है। जैसे नोडल एनालिसिस में हम लोग एक या दो नोड लेते हैं और नोड से सारे जो एलिमेंट होते हैं उनको पैरेलल में रखते हैं, ठीक है। वैसे इसमें भी एक या दो नोड लेना है, दो, दो नोड, ठीक है, और जितने भी एलिमेंट हैं उनको हमें पैरेलल में रखना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं circuit के बारे में कुछ बता देता हूँ। तो इसमें दो मास है, M one M two, M means mass, ठीक है। फोर्स अप्लाइड है एफ टी, ठीक है। फोर्स अप्लाइड करने पर डिस्प्लेसमेंट है एक्स वन और एम टू में डिस्प्लेसमेंट है एक्स टू। दोनों के बीच एक फ्रिक्शन वर्क कर रहा है एफ थ्री, और ये है spring constant K one, spring constant K two, और then friction F one and F two जो कि एम वन और एम टू पे वर्क कर रहा है, ठीक है। तो force current analogy का हमें circuit बनाना है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जो डिस्प्लेसमेंट होता है उसको एक एक पॉइंट मान लेते हैं, ठीक है। तो एक पॉइंट मैंने यहाँ लिया, एक पॉइंट थोड़े दूर में यहाँ लिया, ठीक है। ये मैंने माना एक्स वन है और ये मैंने माना एक्स टू है, ठीक है। ध्यान से देखेंगे, बहुत ही ईजी है, ठीक है। अब एक्स वन और एक्स टू के बीच क्या वर्क कर रहा है, एक फ्रिक्शन वर्क कर रहा है एफ थ्री, ठीक है। तो फ्रिक्शन को बना देते हैं बीच में, दोनों के बीच बना दिया हमने फ्रिक्शन, जो कि क्या है एफ थ्री, ठीक है। Then एक्स वन किस पे वर्क कर रहा है, एम वन पे, एक्स टू किस पे वर्क कर रहा है, एम टू पे, ठीक है। तो एक्स वन पे हमने एक मास बना दिया जिसका नाम है एम वन, ठीक है। और एक्स टू पे हमने मास बना दिया मास एम टू, ठीक है। और इसको जाके जोड़ देते हैं एक रेफरेंस लाइन से, ठीक है। अब मैंने कहा था कि force current analogy में सारे जो एलिमेंट होंगे वो किसमें होंगे, पैरेलल में, जैसे कि नोडल एनालिसिस में होता है जहाँ पर नोड लगाते हैं, ठीक है। अब एम वन पे और क्या वर्क कर रहा है, एफ टी वर्क कर रहा है, ठीक है, और के वन वर्क कर रहा है, और क्या कर रहा है, एफ वन वर्क कर रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग एफ टी की बात करते हैं, तो एफ टी एक बना लेते हैं यहाँ, जो कि क्या है, फोर्स अप्लाइड। और मैंने यहाँ कहा था कि करंट एनालॉगस होता है फोर्स अप्लाइड के, तो वहाँ बोलते हैं हम लोग force current analogy, ठीक है। तो ये करंट में चेंज हो गया, ठीक है। और एरो, एरो हमें क्या करना है, एक्स वन में, अ, एम, एक्स वन में क्या है, इनकमिंग है, इसलिए एक्स वन की ओर, ठीक है। दूसरा हमारे पास है के वन, के वन को भी हम लोग क्या करते हैं, पैरेलल में बना देते हैं, क्योंकि इसमें हमें सारी चीज़ों को पैरेलल में बनाना है, ठीक है। ये हमारा हो गया के वन स्प्रिंग कांस्टेंट, ठीक है। देन और क्या है इसमें, एफ वन अप्लाइड हो रहा है, ठीक है। अगर यहाँ दिया होता है F one is equal to zero, अगर ऐसा दिया होता तो कहते हैं कि यहाँ फ्रिक्शन जो है वो अप्लाइड नहीं हो रहा है और उसको सर्किट में शो नहीं करते। लेकिन अभी एफ वन दिया है केवल, मतलब एफ वन का कोई ना कोई वैल्यू है जो कि एम वन पे वर्क कर रहा है, ठीक है। तो इसके लिए हमको एफ वन को भी बनाना पड़ेगा, तो यहाँ पे पैरेलल में ही मैं बना देता हूँ एफ वन, ठीक है। ये एक्स वन के लिए जितना वर्क करना था वो हमने कर लिया है। अब किसकी बारी आई, एक्स टू की। एक्स टू पे हमारा क्या है, मास एम टू है, ठीक है। देन इस पे क्या कर रहा है, एक फ्रिक्शन वर्क कर रहा है एफ टू, ठीक है। तो यहाँ इसको भी पैरेलल में बना देते हैं, हाँ हमने बना दिया एफ टू, ठीक है। देन क्या वर्क कर रहा है, स्प्रिंग कांस्टेंट के टू, तो के टू को भी हम लोग बना दिए पैरेलल में, ठीक है। इस तरह जो हमारा सर्किट था वो कंप्लीट होता है based on force current analogy, ठीक है। ये हमारा एक आंसर हो गया जो कि यहाँ लिखा हुआ है, ये also obtain an analogic analogous electrical circuit based on force current analogy, ठीक है। ये पार्ट हमारा कंप्लीट हुआ। अब दूसरा क्या बोला है कि डिफरेंशियल इक्वेशन लिखना है, differential equation for the mechanical system, ठीक है। तो डिफरेंशियल इक्वेशन कैसे लिखेंगे? डिफरेंशियल इक्वेशन लिखने के लिए एक हम नोड लगाएँगे, ठीक है। तो नोड के लिए एक इजी सा ट्रिक याद कर लेना है हमें कि जब भी मास की बात हो तो मास के साथ हमें लिखना है D square x upon D T square, ठीक है। और मास का हो गया। अब फ्रिक्शन की बात हो, फ्रिक्शन की बात हो तो फ्रिक्शन के लिए हमें D x upon D T लिखना है, ठीक है। और वहीं अगर स्प्रिंग कांस्टेंट की बात हो के, तो सिंपल हमें लिखना है एक्स। एक छोटा सा ट्रिक है जिसे हम इक्वेशन आसानी से लिख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको नोडल एनालिसिस आता होगा तो आप और आसानी से इसको समझ सकते हैं, ठीक है। तो इक्वेशन लिखते हैं, पहला ये क्या है, नोड वन ये है, नोड टू ये है, अगर नोडल एनालिसिस से देखें तो, ठीक है। तो मैं बोलता हूँ नोड वन पे हमें, नोड वन पे डिफरेंशियल इक्वेशन लिखना है, ठीक है। तो क्या होगा, नोड वन पे क्या क्या वर्क कर रहा है, एक तो अपना एफ टी वर्क कर रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले जो फोर्स वर्क करेगा उसको लिखेंगे, ठीक है। तो फोर्स वर्क कर रहा है हमारा एफ टी और इसको लिखेंगे इज इक्वल टू में, ठीक है। अब देन जितने भी एलिमेंट है उनको इस फॉर्म में लिखना है, डिफरेंशियल इक्वेशन के फॉर्म में, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं मास पे। तो मास हमारा यहाँ क्या है, एक एक्स वन पे मास है एम वन, ठीक है। और एम वन के साथ हमें क्या लिखना है, D square x upon D T square, जहाँ एक्स क्या है, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स के प्लेस में क्या है हमारा डिस्प्लेसमेंट, एक्स वन है, ठीक है। तो यहाँ हम लोग लिखेंगे D square x one upon D T square, ठीक है। देन आगे बढ़ते हैं, और क्या है हमारे पास, एक फ्रिक्शन वर्क कर रहा है एफ वन, ठीक है। इसकी बात हो गई यहाँ, इसकी बात हो गई। अब क्या बचा हमारे पास, एफ वन बचा जो कि फ्रिक्शन है, ठीक है। तो फ्रिक्शन के लिए फिर से लिख लेंगे एफ वन एन, यहाँ क्या लिखना है D X upon D T, तो यहाँ हो जाएगा D X one upon D T, ठीक है। फ्रिक्शन की, इस फ्रिक्शन की बात होगी। और एक चीज, इन दोनों के बीच एक और फ्रिक्शन वर्क कर रहा है एफ थ्री, ठीक है। तो इसके लिए कैसा इक्वेशन लिखेंगे, इसके लिए लिखेंगे plus F three and then D upon D T X one minus X two, ठीक है। इसको मैं बताता हूँ कैसे लिख रहे हैं। जब एक्स वन की बात होगी, अगर किसी भी दो पॉइंट के बीच एक फ्रिक्शन वर्क कर रहा है, तो अगर एक्स वन की बात करते हैं, जब एक्स वन के लिए हम लोग इक्वेशन लिखते हैं तो एक्स वन के लिए हमें क्या करना है, जब इस फ्रिक्शन के लिए इक्वेशन लिखेंगे तो F three D upon D T X one minus X two कर देंगे, जहां की बात हो रही होगी वहां से दूसरे पॉइंट को माइनस कर देंगे, ठीक है। और क्या बचा हमारे पास, एक के वन बचा, तो के वन के लिए हमें क्या लिखना है, के वन एंड उसके साथ लिखना है एक्स, तो एक्स के प्लेस में हमें हमारे पास है X one, K one X one, ठीक है। उसी तरह अगर नोड टू की बात करें, नोड टू जो हमारा है एक्स टू पे, तो यहाँ की अगर बात करें तो यहाँ एक कोई भी हमारा फोर्स वर्क नहीं कर रहा है, जहाँ हमारा पास, हमारे पास था फोर्स, यहाँ नहीं है, इसलिए लिखेंगे zero is equal to, is equal to में लिखेंगे एक्स वन पे, एक्स टू पे क्या वर्क कर रहा है, मास एम टू वर्क कर रहा है, तो एम टू लिखेंगे एंड then उसके साथ लिखेंगे D square upon D T square, और एक्स के प्लेस में क्या लिखेंगे यहाँ एक्स टू है इसलिए एक्स टू, ठीक है। ये मास का भी काम हो गया हमारा। अब दूसरा फ्रिक्शन, तो यहाँ पे फ्रिक्शन वर्क कर रहा है एफ टू, और इसके साथ लिखना होता है D X upon D T, और यहाँ एक्स के प्लेस में है एक्स टू, इसलिए हो जाएगा एक्स टू, ठीक है। उसी तरह फ्रिक्शन एक यहाँ पर भी एफ थ्री वर्क कर रहा है, तो एफ थ्री के लिए लिखेंगे F three D upon D T. जब एक्स वन की बात हो रही थी तब क्या किए थे, X one minus X two किए थे यहाँ, है ना। अब एक्स टू की बात हो रही है तो यहाँ करेंगे हम लोग X two minus X one, ठीक है। और क्या बचा हमारे पास, तीसरी चीज के टू, ठीक है। तो के टू के लिए हम लोग लिखेंगे प्लस करके के टू, इसके साथ लिखना होता है सिंपली एक्स, यहाँ पे एक्स के प्लेस में है हमारे पास एक्स टू, तो इसको लिखेंगे एक्स टू, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन का जो दोनों पार्ट था वो कंप्लीट होता है, जिसमें बोला गया था कि इलेक्ट्रिकल सर्किट बनाना है जो कि बन गया। ठीक है, और डिफरेंशियल इक्वेशन लिखना था वो भी हमने लिख लिया नोड लगाकर, कि नोड वन के लिए हो गया और नोड टू के लिए हो गया। और हमेशा ये चीज़ें याद रखनी है कि मास के साथ हमेशा D square x upon D T square term रहेगा, फ्रिक्शन के साथ रहेगा D x upon D T और के के साथ हमेशा एक्स। ठीक है, यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। Thanks for watching.